Subscribe कीजिए Af study class चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, आज इस video में हम प्रश्नावली 6.4 का क्वेश्चन नंबर 2 सरल करेंगे, जो कक्षा 8 की है। पीछे वाले video मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 1 इसका बता दिया था। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 2 है, शुरू करते हैं। तो video को लाइक कर दीजिए और चैनल को Subscribe कर लीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर 2 में ये लिखा है कि निम्नलिखित संख्या में से प्रत्येक के वर्गमूल के अंकों की संख्या ज्ञात कीजिए बिना गणना के। यानी कि कहने का मतलब ये है कि 64 है, अब 64 का वर्गमूल निकालेंगे क्या आएगा, 8 आएगा, क्योंकि 8 को 8 से गुणा करते हैं तब हमारे पास में 64 आते हैं। तो 64 का वर्गमूल कितना आया, 8। देखिए 64 को हम इस तरह से लिखेंगे 64 और इसका वर्गमूल आएगा 8। तो 64 के वर्गमूल में अंकों की संख्या कितनी है, एक ही अंक है जो कि 8 है। तो इस तरह से हमें ये बताना है कि 64 है, इसके वर्गमूल में अंकों की संख्या 1 है, लेकिन इसकी गणना नहीं करनी, यानी कि हमें वर्गमूल निकालना नहीं है, बिना वर्गमूल निकाले हमें सीधा बताना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम सूत्र काम में लेंगे। अगर हमारे पास में जो संख्या दी गई है उसमें संख्याएं, अंकों की संख्या जो सम है, सम का मतलब 2, 4, 6, 8, 10, अगर इस तरह से हमारे पास में अंक है तो उसमें हम फॉर्मूला लगाएंगे एन बाई टू, यानी जितने अंक हो गए उसमें 2 का भाग दे देंगे। अगर संख्या विषम है, ये तो हो गया सम के लिए। अगर अंक क्या है विषम, जो हमें संख्या दी गई है उनमें अंकों की संख्या विषम हो तो हम फॉर्मूला लगाएंगे एन प्लस एक बटे दो। कहने का मतलब यह है कि जैसे क्वेश्चन नंबर 1, अब हमें तो यह बताना है कि 64 है, 64 का वर्गमूल यानी वर्गमूल में अंकों की संख्या क्या होगी, तो हम लिखेंगे 64 के वर्गमूल में अंकों की संख्या। अब ये देखना है आपको कि 64 है, 64 में कितने कितने अंक हैं, 1 2, यानी कि 64 के अंदर 2 अंक हैं, एक 6 है और एक 4 है, टोटल कितने अंक हो गए, 2 अंक हो गए। तो संख्या क्या है, सम है, यानी 2 अंक है तो सम संख्या है, 3 होगी तो विषम हो जाएगी। अगर संख्या सम है यानी अंकों अंक है वो सम है तो हम एन बाई दो यानी एन बटे दो वाला सूत्र काम में लेंगे। यहाँ पर 2 अंक है, एक 6 है, एक 4 है, 2 है, तो एन की जगह 2 लिखना है और 2 का भाग देना है। तो देखिए दो बटे दो, दो में 2 का भाग दिया, उत्तर क्या आया, 1 आया। तो अगर 64 का वर्गमूल में अंकों की संख्या क्या होगी, 1 होगी, क्योंकि अंक 1 होगी।
तो ये हमें लिखना है। अब आगे देखिए क्वेश्चन नंबर इसका दो। क्वेश्चन नंबर दो में एक के वर्गमूल में अंकों की संख्या बतानी है। तो एक में अंकों की संख्या कितनी है, हम लिखेंगे एक में अंकों की संख्या। एक में कितने अंक हैं? तीन अंक है। टोटल एक दो तीन, तीन अंक है, क्योंकि हमें इसमें गणना तो करनी ही नहीं है, यानी वर्गमूल तो निकालना ही नहीं है। बिना वर्गमूल निकाले हमें यह बताना है कि वर्गमूल में अंकों की संख्या क्या आएगी। तो एक है, वैसे तो बारह का वर्ग करने पर एक सौ चौवालीस आता है और एक सौ चौवालीस का वर्गमूल निकालेंगे तो बारह आएगा, और बारह में संख्या कितनी है, यानी अंक कितने हैं, दो अंक है। तो इस तरह से, लेकिन हमें वो वर्गमूल नहीं निकालना, तो हम सीधा कैसे बताएंगे, एक सौ चौवालीस में टोटल एक दो तीन अंक है, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया कि टोटल तीन अंक है। अब सूत्र संख्या क्या है, तीन क्या है, विषम है, तो विषम के लिए ये फॉर्मूला काम में लेना है। तो हम लिखेंगे n प्लस एक बटे दो, n की जगह क्या लिखना है, तीन प्लस एक, ये तीन है, वो n की जगह लिखेंगे तीन प्लस एक बटे दो, तीन प्लस एक हो गया चार, तो चार बटे दो, चार में दो का भाग देंगे तो उत्तर आएगा दो। तो वर्गमूल एक सौ चौवालीस है, इसके वर्गमूल में अंकों की संख्या दो होगी, तो हम लिख देंगे अंकों की संख्या दो होगी। एक सौ चौवालीस का अगर वर्गमूल निकालेंगे तो अंकों की संख्या कितनी होगी, दो, क्योंकि बारह आएगा और बारह में बारह में अंकों की संख्या दो है। तीसरा देखिए, तीसरा हमें दिया गया है चौवालीस निवासी के वर्गमूल में अंकों की संख्या। अब आप कैसे भी लिख सकते हैं, हिंदी में जैसा लिखना चाहे। तो देखिए एक दो तीन चार, टोटल अंक कितने हैं, चार। तो हम क्या लिखेंगे, n बटे दो वाला फॉर्मूला काम में लेंगे। टोटल एक दो तीन चार अंक है इसमें, तो चार बटे दो, तो इसका आंसर आएगा दो। यानी कि इसके अगर चार हजार चार सौ निवासी का वर्गमूल ज्ञात करते हैं तो उसमें अंकों का अंकों की जो संख्या है वो दो होगी। इसके बाद में चार नंबर क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन में हमें दिया गया है सत्ताईस दो सौ पच्चीस। इसमें इसके जो वर्गमूल निकालेंगे उसमें अंकों की संख्या क्या होगी, तो इसमें अंक कितने हैं, तो यहां पर लिख दें अंकों की संख्या। अंकों की संख्या कितनी है, दो और तीन पांच है इसमें, तो पांच। फॉर्मूला काम में लेना है n प्लस एक बटे दो वाला, n की जगह पांच लिखना है प्लस एक बटे दो, पांच प्लस एक हो गया छह बटे दो, और छह में दो का भाग देंगे तो उत्तर आएगा तीन। तो सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस का अगर वर्गमूल निकालते हैं तो अंकों की संख्या क्या आएगी, तीन आएगी उसके अंदर, क्योंकि ये विषम है, पांच क्या है विषम, तो विषम के लिए ये फॉर्मूला काम में लेना है, ये मैंने बताया था, और सम हो तो ये फॉर्मूला काम में लेना है। पांच नंबर क्वेश्चन देखिए, पांच नंबर क्वेश्चन है उनचालीस जीरो छः पच्चीस।
इसमें अंकों की संख्या कितनी है, तो हम लिख देंगे अंकों की संख्या। अंकों की संख्या इसके अंदर दो, दो चार और दो छः है। देखिए सम संख्या है, छः क्या है, एक सम संख्या, तो सम के लिए हम एन बटे दो वाला फॉर्मूला, एन की जगह क्या लिखेंगे, छः, छः बटे दो बराबर तीन। तो अगर इस संख्या का वर्गमूल निकालते हैं तो उस वर्गमूल में अंकों की संख्या तीन होगी। तो इस तरह से ही हमें गणना नहीं करनी, बिना गणना के बताना है, तो ये फॉर्मूला हम काम में लेंगे और इससे हम ये पता कर सकते हैं कि अगर इनका वर्गमूल निकाला जाए तो उसमें अंकों की संख्या क्या आएगी। तो ये हो गया इसका क्वेश्चन नंबर दो। चलिए इसके बाद में शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में इसमें लिखा है कि निम्नलिखित दशमलव संख्याओं के वर्गमूल ज्ञात कीजिए। वर्गमूल तो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर एक में भी बताया था, वर्गमूल ज्ञात करते हैं, भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करना। लेकिन यहाँ पर क्या दशमलव संख्या है, यानी संख्या के बीच में पॉइंट लगा हुआ है, तो पॉइंट वाली संख्या का हमें वर्गमूल ज्ञात करना है, तो इसको भी हम भाग विधि से ज्ञात करेंगे। तो देखिए सबसे पहले है क्वेश्चन नंबर एक, इसमें दिया गया दो पॉइंट छप्पन, तो दो पॉइंट छप्पन का वर्गमूल ज्ञात करेंगे। तो भाग विधि से कर लेते हैं। भाग विधि में क्या करते हैं, हम दो दो संख्या का जोड़ा बनाते हैं। तो दो संख्या का ये एक जोड़ा हो गया और आगे वाली संख्या अकेली रह गई। तो यहाँ पर जो दो लिखा है, तो ऐसे कौन सी संख्या को गुणा करें कि दोनों संख्या जो गुणा करते हैं वो दोनों एक जैसी होनी चाहिए, और उनको गुणा करें तो दो या तो दो आए या दो से कम ही रहे। तो अगर एक को एक से गुणा करें तो एक आता है, लेकिन दो को दो से गुणा करें चार, चार तो दो से ज़्यादा हो जाएगा, तो हम क्या लेंगे, एक ही लेंगे। हमने एक को एक से गुणा किया तो क्या आया, एक ही आया। देखिए वही एक यहाँ पर लिखेंगे, उसी एक को यहाँ पर लिख देंगे और एक को एक से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, एक। तो अब दो में से एक को माइनस कर देंगे, तो दो माइनस एक क्या आ गया, एक आ गया। आगे जो पॉइंट है वो इसके पास में लगा देंगे, क्योंकि आगे वाले जोड़े की जो संख्या है छप्पन है, तो छप्पन को पूरा का पूरा लिखना है, एक एक संख्या नहीं लिखनी, पूरे जोड़े में जो संख्या है वो पूरी लिखनी है। अब आ गया एक सौ छप्पन। अब जो एक यहाँ पर लिखा है इसके अंदर एक को प्लस कर देंगे, एक और एक कितना हो गया, दो हो गया। थोड़ी सी जगह छोड़ेंगे, जगह इसलिए छोड़ते हैं क्योंकि यहाँ पर एक संख्या आएगी। अब हमें यह देखना है कि एक सौ छप्पन में लास्ट क्या है, छः। छः कौन सी संख्या से आ सकता है, तो हमारे पास में ये दो तो है, तो इस दो को हम लिखेंगे। इस दो के पास में क्या लिखें कि उसको उसी संख्या से गुणा करें तो लास्ट का छह आए। तो पहले तो ये देखना है छह कौन सी संख्या से आता है। छह आता है एक तो चार से, क्योंकि चार को चार से गुणा करने पर सोलह आते हैं और सोलह का छह आ सकता है। तो हम क्या इसके पास में चार लिख के देखेंगे और चार से ही गुणा करके देखेंगे, तो चार चौक सोलह का छह हासिल एक हो जाएगी, चार दूनी आठ और एक नौ। लेकिन ये तो छियानवे आया और ये एक सौ छप्पन है। तो फिर क्या करेंगे, या तो चार से आ सकता, चार को चार से गुणा करने पर छह आ सकता है लास्ट का, और या छह को छह से गुणा करने पर छत्तीस का छह आ सकता है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा दो है उसके पास में छह लिख के देखेंगे, चार लिख के देखा लेकिन छियानवे आया, छह लिखेंगे और छह से ही गुणा करेंगे, जो लिखेंगे उसी से गुणा करेंगे। छह को छह से गुणा किया छत्तीस, हासिल तीन, छह दूनी बारह और तीन प्लस कर देंगे तो पंद्रह, एक सौ छप्पन आ गया, यानी छह लिखने से एक सौ छप्पन इसके बराबर आता है। तो ये जो छह है वो इसके पास में लिखेंगे और इसी छह को यहाँ पर लिखेंगे। अभी एक सौ छप्पन आता है गुणा करने पर तो एक सौ छप्पन इसके नीचे लिखेंगे, माइनस कर देंगे एक सौ छप्पन माइनस एक सौ छप्पन, तो उत्तर आया जीरो। तो यहाँ पर देखा जाए तो दो पॉइंट छप्पन का वर्गमूल क्या आया एक पॉइंट छह, यानी कि दो सौ छप्पन माने इसको तो दो सौ छप्पन का वर्गमूल सोलह आता है, लेकिन यहाँ पर पॉइंट आ गया तो इसके बीच में भी पॉइंट आ गया। चलिए आगे देखिए क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो में सात पॉइंट उनतीस दिया गया है, तो हम लिखेंगे सात पॉइंट उनतीस। इसका अभाज्य सॉरी भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करेंगे। तो पहली पहला जोड़ा ये बन गया और दूसरा ये बन गया। दूसरे जोड़े में एक ही संख्या है यानी सात। तो पहले हम क्या करेंगे, दो को दो से अगर गुणा करें तो क्या आएगा चार, तीन को तीन से किया जाए तो नौ आएगा, नौ तो ज़्यादा हो जाएगा सात से, तो हम क्या लेंगे दो ही लेंगे और इसी दो को ऊपर लिख देंगे। दो को दो से गुणा किया तो चार आया, इस चार को सात में से माइनस कर देंगे, तो सात में से माइनस करेंगे चार, तीन आया। अब ये जो पॉइंट है, क्योंकि आगे वाली जोड़ी की संख्या लिखनी पड़ेगी उससे पहले पॉइंट है, तो इस पॉइंट को यहाँ पर लगा देंगे और उनतीस है यहाँ पर लिख देंगे। अब जो दो ऊपर है उसमें दो ही प्लस कर देंगे, जो लिखा हुआ है वो ही प्लस करना है। दो में दो को जोड़ दिया तो चार हो गया। तो यहाँ पर देखिए अब नौ कौन सी संख्या से आता है, तो हमारे पास में क्या है चार है, तो देखिए चार है, चार के पास में नौ किससे आएगा, हमें तो अंदाजा देखना है कि लास्ट वाली संख्या कैसे आ सकती है। तो नौ कौन सी संख्या से गुणा करने से आता है, तीन से, तो तीन को तीन से ही गुणा करके देख लेते हैं, तीन तिरी नौ, तीन को चार से गुणा किया बारह, एक सौ उनतीस ही हुए लेकिन, तो नौ और किससे आ सकता है, नौ आ सकता है सात से, यानी हमारा जो चार है उसके पास में हम सात लिख के देखेंगे और सात से ही गुणा करेंगे। सात को सात से गुणा किया उनचास, हासिल चार रह जाएगी, सात चौक अट्ठाईस और चार प्लस कर देंगे तो बत्तीस, तीन सौ उनतीस इसके बराबर आते हैं। तो हम क्या लिखेंगे सात लिखेंगे इसके पास में, और इसी सात को यहाँ पर तो गुणा किया तो तीन सौ उनतीस आया, ये लिख देंगे, माइनस करेंगे तो माइनस करेंगे तो क्या आया जीरो आया, तीन सौ उनतीस माइनस तीन सौ उनतीस तो जीरो आ गया। तो इसका वर्गमूल क्या हो गया दो पॉइंट सात हो गया। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर इक्यावन पॉइंट चौरासी, इक्यावन पॉइंट चौरासी इसमें भी भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करेंगे, लेकिन दो संख्या का जोड़ा, एक जोड़ा ये बन गया और दूसरा ये। अब जो इक्यावन है उसी को एक ही जोड़ा मानेंगे और एक जोड़ा ये है, तो इक्यावन में हम भाग किसका देंगे, यानी ऐसी संख्या का गुणा करें या तो इक्यावन आए या इक्यावन से कम आए, संख्या एक जैसी होनी चाहिए। अगर हम सात को सात से गुणा करें तो उनचास आते हैं और आठ को आठ से अगर गुणा करें तो आते हैं चौंसठ। चौंसठ तो ज़्यादा हो जाएगा इक्यावन से, तो हम उनचास ले लेंगे। तो क्या लेंगे, उनचास के लिए सात लेंगे, यानी यहाँ पर भी सात और यहाँ पर भी सात। सात को सात से गुणा करेंगे उनचास यहाँ पर लिख देंगे, उनचास को माइनस कर देंगे, तो उनचास को माइनस किया तो दो आ गया। अब आगे चौरासी को यहाँ लिखेंगे, लेकिन पॉइंट है तो ये पॉइंट आ जाएगा यहाँ पर, और चौरासी को यहाँ लिख देंगे। सात में सात ही प्लस कर देंगे तो सात और सात चौदह। अब ये देखना है कि चार किससे आता है, चौदह के पास में ऐसी कौन सी संख्या लिखें जिसको उसी से गुणा करें तो चार आता है। तो हमारे पास में क्या है, चौदह। चार आता है दो से, क्योंकि दो को दो से गुणा करते हैं तो दो लिख के देखेंगे और दो से ही गुणा कर देंगे तो दो दूनी चार, और चौदह को दो से गुणा करेंगे अट्ठाईस, दो सौ चौरासी इसके बराबर आ रहे हैं, तो हम दो यहाँ पर लिखेंगे और दो को ही यहाँ पर लिखेंगे, तो इसके बराबर आते हैं दो सौ चौरासी, ये इसके नीचे लिख देंगे, माइनस करेंगे तो उत्तर क्या आया जीरो, तो वर्गमूल क्या आ गया सात पॉइंट दो आ गया। कितने का, इक्यावन पॉइंट चौरासी का। क्वेश्चन नंबर चार में देखिए, क्वेश्चन नंबर चार में बयालीस पॉइंट पच्चीस, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बयालीस पॉइंट पच्चीस। जोड़े बनाएंगे, एक जोड़ा ये हो गया, दूसरा ये हो गया। अब बयालीस है, बयालीस के लिए हम छः ले सकते हैं, क्योंकि छः को छः से गुणा किया तो छत्तीस, सात लेंगे तो उनचास ज़्यादा हो जाएगा, तो हम छः लेंगे और छः को यहाँ पर लिखेंगे। छः को छः से गुणा किया तो छत्तीस आया, माइनस कर देंगे छत्तीस को, तो बयालीस माइनस छत्तीस करेंगे तो छः आ जाएगा। अब आगे पच्चीस लिखना पड़ेगा, लेकिन पॉइंट है वो पॉइंट यहाँ पर लिख देंगे और फिर पच्चीस को यहाँ पर, छः सौ पच्चीस हो गया। अब छः है, इसमें छः को ही प्लस करते हैं, छः और छः बारह, ये आ गया बारह। अब यहाँ पाँच हमेशा, देखिए इसके पीछे पाँच है तो पाँच हमेशा पाँच से ही आ सकता है, तो इसके पास में पाँच लिखेंगे और इसी पाँच को यहाँ पर लिखेंगे। ये जो पाँच लिखा है अगर इसको पाँच से ही गुणा करें तो क्या आएगा, छः सौ पच्चीस ही आएगा। आप गुणा करके देख लीजिए, छः सौ पच्चीस माइनस छः सौ पच्चीस करेंगे तो उत्तर क्या आया, जीरो। ये जो पाँच लिखा था वो मैंने यहाँ पर लिख दिया, तो छः पॉइंट पाँच ये किसका है, बयालीस पॉइंट पच्चीस का वर्गमूल है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, इकतीस पॉइंट छत्तीस, चलिए इकतीस पॉइंट छत्तीस ये दिया गया है, इसमें भी एक जोड़ा ये बन गया, दूसरा ये। इकतीस के लिए हम पाँच ले सकते हैं, क्योंकि पाँच को पाँच से गुणा करेंगे तो पच्चीस आएगा। ये पाँच यहाँ पर लिख दिया, एक बार यहाँ पर लिख दिया, माइनस कर देंगे पच्चीस को, इकतीस माइनस पच्चीस करेंगे छः। अब छत्तीस लिखेंगे, लेकिन ये पॉइंट है यहाँ पर लगा देंगे, फिर लिखेंगे छत्तीस, पाँच में पाँच जोड़ देंगे तो दस आ गया, अब छः हमेशा किससे आ सकता है, तो छः एक तो चार से आ सकता है और एक छः से आ सकता है। तो पहले हम दस के पास में चार लिख के देखेंगे। दस के पास में चार लिखें और चार से ही गुणा करें, चार चौक सोलह, चार एकम चार, तो ये चार सौ सोलह है, ये छः सौ छत्तीस ज़्यादा है। तो हम क्या करेंगे, देखिए चार को चार से गुणा करने पर भी छः आ सकता है और छः को छः से गुणा करने पर भी छः आ सकता है लास्ट का। तो इसके पास में छः लिख के देखेंगे, तो दस के पास में छः लिखेंगे और छः से ही गुणा करेंगे तो छत्तीस यहाँ पर आ जाएगा और छः कम छः, छः सौ छत्तीस इसके बराबर आता है। यानी यहाँ पर छः लिखेंगे और छः से ही गुणा करके करेंगे तो छः यहाँ पर लिखा, यहाँ पर भी लिख देंगे और गुणा करेंगे तो क्या आएगा, छः सौ छत्तीस ही आएगा। माइनस कर देंगे तो क्या आएगा, उत्तर आ गया जीरो। तो ये हो गए इसके वर्गमूल, यानी पॉइंट की संख्या का वर्गमूल हम भाग विधि से इस तरह से ज्ञात कर सकते हैं। तो इसमें वैसे लिखा नहीं है कि भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करो, लेकिन भाग विधि जब पॉइंट की संख्या हो तो सबसे आसान रहती है भाग विधि। अगर आप अभाज्य गुणनखंड विधि से करेंगे तो वहां पर आपको पॉइंट की प्रॉब्लम आएगी। हाँ कर सकते हैं, कैसे, चलिए मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता देता हूँ। जैसे इसको दो सौ छप्पन मानना पड़ेगा आपको, लेकिन उसका तरीका एक सही नहीं है, क्योंकि फिर पॉइंट का जो सिस्टम है वो सही नहीं रहता इसमें। वैसे अगर सीधा दो सौ छप्पन हो तो हम कर सकते हैं अभाज्य गुणनखंड विधि से भी, लेकिन अब इसमें पॉइंट वाली प्रॉब्लम रह जाएगी। यहाँ पर देखिए आप इसमें पॉइंट लगाएंगे, फिर यहाँ पर दो लिखेंगे तो आपका जो उत्तर है वो सही तरीके से नहीं आया, यानी कि ये कर, इसका ये जो तरीका है वो भी क्या है, सही नहीं है अभाज्य गुणनखंड विधि वाला। अगर पॉइंट ना हो तो हम कर सकते हैं, अगर पॉइंट है तो आपके लिए भाग विधि है वो सबसे बढ़िया रहती है। तो ये हो गया इसका क्वेश्चन नंबर थ्री। तो इस video में आपको क्वेश्चन नंबर दो और क्वेश्चन नंबर तीन ही बताऊंगा। आगे वाली video में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर चार की। तो आशा करता हूँ ये क्वेश्चन है वो आपको समझ में अच्छे तरह से आ गया होगा। फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट में ज़रूर लिखें, और वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना। तो आज की video में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.